साफदान हो जाए किया आपको भी लोन रिकवरी एसेंट ब्लैक मिल कर रहे हैं हरास कर रहे हैं किर पे आप इन्हें पे ना करें फटफट हेल्प के लिए हमारे हेल्प लाइन नंबर 8271-666-1309 पे आप कॉल वाटसप कर सकते हैं हेल्प ले सकते हैं आपको साफदान रहने की जरूरत है समझना होगा कि यह जो लोन आप्स के रिकवरी एसेंट है यह एक फ्रॉड है ब्लैक मिलर है और यह आमत और पे जितनी भी जो खासकर 7 डेज इंस्टेंट लोन आप है इनके रिकवरी एसेंट है यह फेक होते हैं ना इनका कोई आता है ना पता है ना कोई है ना ही को रिजिस्ट्रेशन है तो ऐसे फेक लोन आप्स के रिकवरी एजेंट से और ज्यादा साफधान रहने की आपको ज़रूरत है क्योंकि इनका एक ही परपस होता है ना यह कानून की बात करेंगे ना कोट की ना पॉलिस की केवल आपके कॉंटेक्ट पे फोन मेसेज करनी के नाम पे आपको ड्राएंगे धमकाएंगे सोचल मीडिया पे अपलोड करनी के नाम पे फोटो को मॉफ करके आपको ब्लैक मिल किया जाएगा कि भईया हमारे पास आपके फोन का पूरा एकसेस है गैलरी फोटो प्राइवेट फोटो वीडियो का हम उनको वार्यल कर देंगे, share कर देंगे, आपकी private wife की pick हो, या sister की हो, या girlfriend की हो, या फिर आपके mother की हो, इस तरीके से आपको धंकाया जाएगा कि पूरा data, पूरा mobile हमारे दौरा hack कर लिया गया है, तो यह हो तब यह तरीका है कि यहाँ पे loan देने के नाम पे, आपके mobile phone पे app को install करवाना, और प आपस का repayment बिलकुल ना करे, अपने यटेल, अधाका, पैन कार्ट, सेलफी देने से पहले, दो बार एक बार सोच लें, समझ लें कि यह fake app है, इसके बारे में चार्च प्रताल केड़नी की बहुंच ज़्यादा ज़रत है, वर्णा बड़ी मसीवत में बहुत से लोग फस्क हैं, डाटा आपका hack हो गया है, ब्लैक मेलिंग चालू कर दिये, बिना apply कि आपके account में पैसे भीज दिये, अब उस situation में मैं क्या करूं नहीं करूं, पेमिंट करूं या ना करूं, यह सवाल आपके मन में आगी पीछे घूमते रहता है, बिलकुल नहीं करना है, किसी भी link प द्वारा बातों में नहीं आना है, उनके द्वारा दिये गए payment link पे payment नहीं करना है, वरना data hack होगा, ब्लैक मेलिंग होगी, पैसे भी जाएंगे, फिर और पैसों की डिमांड की जाएगे, यह सारे आप्स चाइना के द्वारा operate के चानते हैं, मेली इनके call centers पाप्रिस्तान म को समझनी होंगे, अगर आप इनके जाल में फर्स गए हैं, अब कैसे बचना है, क्या करना है, इनके against कहां complain करना है, आपको अपने बचाओं में क्या step लेना है, जिससे contact पे phone या message जानी के chances ना रहे, बदनामी का डर ना रहे, वो सारा कुछ आपको हमारे advocate के द्वारा बता emailing or any legal issue, where to raise a complaint against them, what are the preventive step you have to take in this matter, complete solution our lawyer is going to provide you, WhatsApp us the name of the app and get your problem solution, save your time, money and life, वीडर को जितना हो सके share करे, बाकी लोगों को भी जागरू करे, और किसी भी help के लिए, मदद के लिए, online fraud के लिए, आप में contact करे,